हाँ, तो INDEFINITE INTEGRATION का हम लोग क्वेश्चन देख रहे हैं यहाँ पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरा देखना मेरे साथ, आप लोगों को समझ में आएगा। तो देखो जरा ये क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये क्वेश्चन है आपके पास, इस क्वेश्चन का जो भी आंसर आएगा उसका यूज करेंगे हम लोग इस क्वेश्चन के लिए। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको पहले हम लोग कर लेते हैं, देखते हैं जरा क्या कह रहा है। तो सबसे पहले हम लोग किसी भी क्वेश्चन को देखते हैं तो हम लोग सबसे पहले ये ट्राई करते हैं कि उसमें SUBTITUTION चेक कर सकें। तो यहाँ SUBTITUTION चेक करता हूँ तो नीचे वाले को अगर मैंने टी मान लिया, x sine x plus cos x को अगर मैंने टी मान लिया और यहाँ कर दिया मैंने differentiate with respect to x, ठीक है। तो अब जरा देखो क्या आएगा आपके पास, <clears throat> पहले वाला सेम, दूसरे का डेरिवेटिव साइन का होता है कोस एक्स प्लस पहले वाले का डेरिवेटिव वन, दूसरे वाले का सेम, ठीक है, और कोस का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, ये पूरे का d x is equals to d t. तो ये कट गया इससे, तो एक्स कोस एक्स मतलब हमारा बन गया अच्छे से। तो ये हमारा ऊपर वाली टर्म बन गई, यहाँ पर देख लो सब लोग मेरे साथ, तो ये ऊपर वाली टर्म बन गई आपकी, ठीक है। चलो तो हम लोग अब कर लेते हैं इसको। तो यस, वन अपॉन में टी का स्क्वायर डी टी, ठीक है, ये वाला हमारा डी टी बन गया सारा जितना भी टर्म था। अब टी को मैं क्या लिखूंगा, टी की power minus two D T, और ये हो जाएगा टी की power minus two plus one minus two plus one plus c. तो क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पर, टी की पावर माइनस वन अपॉन में माइनस वन प्लस सी, तो आपके पास आ जाएगा माइनस वन अपॉन में टी प्लस सी। तो उसको देखोगे तो वन अपॉन में टी कितना है आपका, x sine x plus cos x, ये आपके पास रिलेशन आ गया इसका प्रूफ होके। तो ये इसका हम यूज करेंगे अभी अगले क्वेश्चन में, तो जरा आ जाओ, जरा अगले क्वेश्चन पर भी देख लेते हैं हम लोग, बात कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन है आपके पास। अब हम लोगों को अच्छे से पता है कि इस टर्म का जो डेरिवेटिव आएगा वो एक्स कोस एक्स आएगा, जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा, तो इसका डेरिवेटिव आएगा एक्स कोस एक्स। तो मैं ऐसा कुछ करता हूँ, इसमें एक्स कोस एक्स से मल्टीप्लाई या डिवाइड कुछ करने की कोशिश करता हूँ। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको समझना है यहाँ पर मेरे साथ। तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, एक्स दो एक्स है ना ये मेरे पास, एक्स इंटू एक्स है, इसका मतलब मेरे पास क्या है, x into x, x into x. तो एक एक्स के साथ मैंने कोस एक्स लिख लिया और इंटू में एक्स के साथ मैंने लिख दिया सेक एक्स, मतलब वन अपॉन में कोस एक्स लिख लिया। ऐसे समझ लो, ऐसे पूरा ढंग से देख लो, एक्स कोस एक्स मैंने एक अलग कर दिया, उसके नीचे लिख दिया x sine x plus cos x का होल स्क्वायर इंटू एक एक्स के साथ मैंने नीचे डिवाइड में कोस एक्स कर दिया, ठीक है। ये दो टर्म मैंने इसमें कर दी ताकि कोस से मल्टीप्लाई कोस से डिवाइड हो जाए। देखते रहना यहाँ पर मेरे साथ। अब मैं इसमें क्या कर देता हूँ, बाय पार्ट यूज कर लेता हूँ। तो यूजिंग बाय पार्ट, तो किसको फर्स्ट मानूं किसको सेकंड, तो हमें पता है इसका integration हमने कर लिया अभी पिछले क्वेश्चन में, तो ये आपका सेकंड हो जाएगा और इसको मान लो फर्स्ट। ठीक है, ठीक है। अब इसी चीज को अब अच्छे से करते हैं हम लोग। तो बताओ पहले वाला सेम, दूसरे वाले का integration, तो इसका integration करूंगा अगर मैं, तो हमें पता है इसका integration क्या आएगा, तो वो हम डायरेक्ट लिख देंगे इसका माइनस कि grand integration of derivative of first. ठीक है, ठीक है, इसी को मैं और अच्छे से यहाँ पर लिख देता हूँ एक्स सेक एक्स, ज़्यादा बेटर रहेगा, तो मैं इसको एक्स सेक एक्स लिख देता हूँ ताकि थोड़ा सा और बेटर हो जाए। X sec x derivative of first one और integration ऑफ सेकेंड वन। ठीक है, तो सेकेंड वन का integration x cos x upon में x sine x plus cos x का होल स्क्वायर, तो ये पूरा का पूरा हो गया आपका, और ये हो गया आपका डी एक्स। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आप लोगों को। ठीक है, अच्छा, तो इसका integration हम लोगों ने कर ही लिया था, तो क्या आया था इसका integration आपका, तो x cos x और इसका integration आया था माइनस वन अपॉन में x sine x plus cos x, ये आया था इसका integration. आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर मैंने कर रखा है, देखो ये यहाँ पर आपका है, तो ये वाला integration मैंने यहाँ लगा दिया, इसके बदले डायरेक्ट लिख दिया। सिमिलर फैशन में यहाँ पर लिख दो अब, इसका हम डेरिवेटिव करेंगे तो पहले वाला सेम, दूसरे का derivative sec x tan x plus पहले वाले का डेरिवेटिव वन और सेक एक्स इज सेम, और इसका करेंगे हम लोग तो माइनस वन अपॉन में क्या आएगा बेटा, एक्स साइन एक्स जैसा था प्लस कोज एक्स, तो अभी ये पूरा का पूरा आ गया आपके पास डी एक्स। ठीक है, अच्छा ये माइनस तो बाहर लिख दूंगा मैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा minus x cos x x sine x plus cos x minus, और ये वाला माइनस मिला के हो जाएगा ये प्लस। आप ऊपर देखो ढंग से, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें से सेक एक्स कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ क्या बचेगा x tan x plus sec x, ये आपका यहाँ पर बचेगा। ठीक है ना, x tan x plus one, sorry यहाँ वन बच गया, यहाँ सेक एक्स कॉमन ले लिया, divided by x sine x plus cos x. ठीक है, अब ढंग से यहाँ पर समझो मेरे साथ आप लोग क्या कि ये टर्म और ये टर्म सेम है, अगर आप समझोगे, कैसे समझोगे वो मैं समझाता हूँ आप लोगों को। तो देखो <clears throat> क्या कर देता हूँ मैं यहाँ पर, ये तो सेम ही रहेगा तो इसको मैं नहीं लिख रहा हूँ। क्या कर लेता हूँ यहाँ पर मैं इसको साइन कोज में कन्वर्ट करता हूँ, तो क्या बचेगा आपके पास सेक एक्स, और इसमें साइन कोज में चेंज करोगे तो x sine x plus cos x, LCM ले रहा हूँ डायरेक्ट, और अपॉन में कोज एक्स। देखो टेन को मैं साइन अपॉन में कोज लिखूंगा, भाई टेन को मैं साइन अपॉन में कोज लिखूंगा, कोज इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये आ जाएगा, और एक्स साइन एक्स तो रहेगा आपका और नीचे कोज। अब ये वन अपॉन में कोज है ना, ये नीचे का कोज, तो ये सेक हो जाएगा, तो ये सेक स्क्वायर एक्स बन जाएगा इसके साथ मल्टीप्लाई होके, भाई वन अपॉन में कोज है, और ये वाली टर्म आपकी कट जाएगी, ठीक है। तो आपके पास क्या बचा, माइनस एक्स, देखते रहना, cos x x sine x plus cos x, ये आ गया आपके पास, प्लस सेक है और ये भी सेक है, तो ये सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा डी एक्स, और इसका integration हम लोगों को पता ही है, सेक का होता है टेन। तो ये क्वेश्चन बहुत इजी और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ये वैसे ही, और ये आपका सेक का बन जाएगा टेन एक्स प्लस में सी, तो ये क्वेश्चन आपका ऐसे हो जाएगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन।